Good morning to all of you. आज हम कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट्स होते हैं किसी भी एग्जाम्स के लिए, उनको यहाँ पे डिस्कस करेंगे, उनको सॉल्व करेंगे। रिप्रोडक्शन से रिलेटेड हैं ये क्वेश्चंस, तो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not the incident of pre fertilization. Means fertilization या निषेचन से पहले का इंसिडेंट या घटना कौन सी नहीं है। फर्स्ट है माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, ये भी है। सेकंड है स्पर्मेटोजेनेसिस, थर्ड है मेगास्पोरोजेनेसिस और फोर्थ है क्लीवेज। तो इन तीनों में से निषेचन से पहले या फर्टिलाइजेशन से प्रियोर की घटना माइक्रोस्पोरोजेनेसिस भी है, स्पर्मेटोजेनेसिस भी है, मेगास्पोरोजेनेसिस भी है। जो क्लीवेज होता है वो फर्टिलाइजेशन के बाद की प्रोसेस है। जाइगोट में जब डिवीजन होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, क्लीवेज बोलते हैं। तो ये फर्टिलाइजेशन से पहले की स्टेज नहीं है, इसका आंसर है क्लीवेज। सेकंड क्वेश्चन है, which plant does not reproduce asexually in nature. कौन सा प्लांट नेचर या प्रकृति में असेक्सुअली, अलैंगिक ढंग से असेक्सुअली रिप्रोड्यूस नहीं करता है नॉर्मली, कौन सा प्लांट नहीं करता है? पोटाटो, जिंजर, मस्टर्ड और ओनियन। तो इसमें पोटाटो, जिंजर और ओनियन ये एसेक्सुअली और वेजिटेटिवली जो है रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, मस्टर्ड नहीं करता है नेचर में असेक्सुअली, इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। पोटाटो में आपको पता है ट्यूबर फॉर्मेशन होता है, जिंजर में राइजोम है, ओनियन में बल्ब है। तो ये तीनों जो हैं वेजिटेटिव और इसको हम असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का पार्ट भी बोल सकते हैं, उसके थ्रू रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, बट मस्टर्ड नहीं करता है। तो इसका ऑप्शन है मस्टर्ड। तीसरा क्वेश्चन है, स्टेमिनेट फ्लावर में है, स्टेमिनेट फ्लावर में क्या पाया जाता है, क्या क्या वो रख सकता है? Calyx, corolla, stamen and all the above. तो स्टेमिनेट फ्लावर में ये तीनों चीजें हो सकती हैं। स्टेमिनेट फ्लावर में केवल फीमेल पार्ट गाइनोशियम नहीं होता है, बाकी ये तीनों चीजें हो सकती हैं, कैलिक्स, कोरोला, स्टेमिन, ये तीनों हो सकती हैं, इसलिए इसका आंसर है all the above. Question number fourth है, which of the following is a haploid structure in angiosperm. Angiosperm या आवर्त बीजी पौधों में कौन सा हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है? जाइगोट, एंडोस्पर्म, सिनर्जिड और पोलर न्यूक्लियाई। तो इसका आंसर जो है वो है सिनर्जिड। सिनर्जिड क्या है? हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है। बाकी जाइगोट डिप्लॉइड स्ट्रक्चर है, एंडोस्पर्म ट्रिप्लॉइड है, पोलर न्यूक्लियाइड डिप्लॉइड है। तो ये जो सिनर्जिस्ट है इसका आंसर, इसका आंसर सिनर्जिस्ट है। सिनर्जिस्ट क्या है? हैप्लॉइड या अगुणित स्ट्रक्चर है एंजियोस्पर्म में। फिफ्थ है, external fertilization occurs in.
एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, निषेचन शरीर के बाहर, बाह्य निषेचन या एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन किसमें पाया जाता है? ह्यूमन, फ्रॉग, पी, बर्ड्स। इसका आंसर है फ्रॉग। फ्रॉग में क्या है, मेल और फीमेल गैमेट जो फर्टिलाइजेशन जिसको हम बोलते हैं फ्यूजन जो होता है वो शरीर के बाहर पानी में होता है, वाटर में होता है। तो दोनों मेल और फीमेल फ्रॉग के शरीर के बाहर होता है, बाकी में इसमें अंदर होता है फर्टिलाइजेशन, चाहे ह्यूमन हो, चाहे पी मटर हो, चाहे बर्ड्स हो। तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन किसमें पाया जाता है? फ्रॉग में। सिक्स है temperature of cryo preservation is. Cryo preservation जिसमें लिक्विड नाइट्रोजन में हम थिंग्स को, जर्म प्लाज्म को, सीड को, जीन को प्रिजर्व करते हैं या स्पर्म को, तो उसका टेम्परेचर कितना होता है? फर्स्ट है इसमें ऑप्शन है 196 डिग्री सेंटीग्रेड, 196 केल्विन, सी है माइनस one ninety six degree centigrade, D है minus one ninety six degree Fahrenheit. तो इसका आंसर है minus one ninety six degree centigrade. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सेवंथ है which part of gynoecium receive pollen grains. Pollen grains को रिसीव कौन सा पार्ट सबसे पहले करता है? ओवरी, ओव्यूल, स्टिग्मा, न्यूसेलस। इसका आंसर क्या है? स्टिग्मा। स्टिग्मा जो है ओव्यूल को रिसीव, सॉरी पॉलन ग्रेन को रिसीव करता है। एट्थ क्वेश्चन है emasculated flower does not have. जो फ्लावर इमेस्कुलेटेड होता है उसमें क्या नहीं पाया जाता है? आपको पता है emasculation is the process of removal of anther और मेल पार्ट ऑफ फ्लावर। जो मेल पार्ट जब हम हटा देते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? इमेस्कुलेशन बोलते हैं। या स्टेमन को जब हम हटा देते हैं तो उसमें कौन सा नहीं होगा? जो, जो फ्लावर होगा तो इसमें स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी तो फीमेल पार्ट के पार्ट है। इसका आंसर है एंथर। एंथर इमेस्कुलेटेड फ्लावर में नहीं होगा क्योंकि हमने मेल पार्ट हटा रखा है। Tegmen is a part of mainly किसका पार्ट है टेगमिन? ओव्यूल का है, सीड का है, स्टेमिन का और लीफ का। इसका आंसर एग्जैक्टली सीड है। ओव्यूल में जो इंटेगमेंट्स होते हैं वही सीड में टेगमिन बनाते हैं, तो इस जो इसका एग्जैक्ट आंसर है वो है सीड। ओव्यूल में जो हम टेगमिन या टेस्टा को इंटेगमेंट्स बोलते हैं, बाद में कन्वर्ट टेगमिन में हो जाता है, लेकिन वो किसमें? सीड में। तो इसका आंसर सीड है। टेंथ है unisexual flower are found in. Unisexual flower किसमें पाए जाते हैं? एक लिंगी फूल, पुष्प, Cucurbita species, Pisum species, Brassica, Allium cepa. इसका आंसर है कुकुरबिटा में यूनिसेक्सुअल फ्लावर पाए जाते हैं। इलेवेंथ है example of monocotyledonous plant. Monocots का प्लांट कौन सा है? गुआवा, मैंगो, सोलेनम, व्हीट। इसका आंसर है व्हीट।
Coleorhiza covers the structure of cotyledon, plumule, radicle और एंडोस्पर्म। तो इसका आंसर है कोलेराइजा किसको कवर करता है? रेडिकल को कवर करता है। कोलेराइजा रेडिकल को कवर करता है। एक बार हम फिर से देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे। Which of the following is not the incident of pre fertilization? Pre fertilization कौन सा इंसिडेंट नहीं है? क्लीवेज, ये फर्टिलाइजेशन के बाद होता है। Which plant does not reproduce asexually in nature? तो कौन सा है? मस्टर्ड, सरसों। स्टेम या ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस। स्टेमिनेट फ्लावर में है, स्टेमिनेट फ्लावर में क्या हो सकता है? तो ये चारों चीज, तीनों चीजें स्टेमिनेट फ्लावर में हो सकती हैं। Which of the following is a haploid structure in angiosperm? कौन सा है? सिनर्जिड्स, जो एग सेल के बगल में रहते हैं। External fertilization occurs by initiation किसमें पाया जाता है? फ्रॉग, मेंढक में। टेम्परेचर ऑफ क्रायो प्रिजर्वेशन कितना है? Minus one ninety six degree centigrade. Which part of gynoecium receive pollen grain? कौन सा करता है? स्टिग्मा, वर्तिकाग्र जिसको हम हिंदी में बोलते हैं। इस emasculated flower does not have, emasculated flower में क्या नहीं पाया जाता है? Male part means anther, stamen का जो एंथर है वो नहीं पाया जाएगा। Tegmen is a part of seed. Unisexual flower are found in, इनमें से किसमें? कुकुरबिटा में। Example of monocotyledonous plants wheat, Triticum aestivum. Coleorhiza covers the structure of radicle, किस स्ट्रक्चर को कवर करता है? रेडिकल के। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for today.